एवरीवन, तो अभी इंडियन एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट में ये अपडेट आया है। उस अपडेट को पहले डिस्कस करते हैं और फिर इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करते हैं जो भी एस्पिरेंट्स एयरफोर्स का अगले एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं, जिसकी ऑफिशियल डेट्स आ चुकी हैं, डेट ऑफ बर्थ क्या रहेगा, कब से आप अप्लाई कर सकते हैं, सब कुछ आ चुका है, उसके रिगार्डिंग डिस्कस करेंगे। उसमें अगर आपको सिलेक्शन लेना हो तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा, जहाँ पर मैं एक एक चीज़ बताने वाला हूँ आपको। सबसे पहली बात तो ये कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट निकला है और वैसे तो नोटिफिकेशन आपका पहले ही निकला आया था एक दिन पहले, लेकिन आपको पता होगा आप में से काफ़ी लोगों को कि मेरे साथ अभी कुछ ऐसी सिचुएशंस चल रही हैं जिसकी वजह से मैं एकदम अभी अपडेट आपको नहीं कर पाया। लेकिन ये जो अभी मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ ये अभी तुरंत ही एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर आया है। That is, पहली बात तो ये Indian Air Force invites online applications from unmarried Indian male and female candidates for selection test for Agniveer Vayu intake two twenty twenty three under Agnipath scheme. Applications यानी कि इनवाइट कर रहा है एयरफोर्स अगले इंटेक के लिए आपके, ठीक है, फॉर अग्निवीर वायु इंटेक टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। अब refer recruitment advertisement number this published in employment news of fourth March twenty twenty three को जो पब्लिश हुआ था उसके रिगार्डिंग यहाँ पे है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे आप ध्यान से पढ़िए, adaptability test one objective type written test is discontinued forthwith, reference to adaptability test 1 in paragraphs of the advertisement and notification is nullified. मतलब ये ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जब इसने नोटिफिकेशन निकाला था तो वहाँ पे फेज़ टू में एयरफोर्स का जो फेज़ टू होता है, फेज़ वन होता है इसका रिटन एग्जाम, ठीक है, और फेज़ टू में होता है इसका सबसे पहले अडेप्टेबिलिटी टेस्ट वन जिसको शॉर्ट में एटी वन बोलते हैं, और अडेप्टेबिलिटी टेस्ट टू जिसको एटी टू बोलते हैं। एटी वन में होता है S R T situation reaction test, जहाँ पे कुछ M C Q type question दिए जाते हैं, कुछ सिचुएशन दी जाती हैं और उसमें आप कैसे रिएक्ट करेंगे वो आपसे पूछा जाता है ऑप्शन के फॉर्मेट में। और फिर एटी टू में ग्रुप डिस्कशन होता है। तो जो एटी वन है ना, ख़त्म हो गया। इस बार जो फेज़ टू के लिए एस्पिरेंट जाने वाले हैं उनके में भी एटी वन नहीं होगा, अब से आगे कभी नहीं होगा अब एटी वन, समझ गए आप। तो अब आपको एटी वन के लिए प्रिपेयर नहीं करना है। ये तो हो गया अभी जो एकदम ताज़ा ताज़ा अभी कढ़ाई से निकला हुआ अपडेट है एयरफोर्स की। अब बात कर लेते हैं ज़रा नोटिफिकेशन की, जो कि अगले इंटेक के लिए रिलीज़ किया जा चुका है, यानी इंटेक वन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए। तो पहला अपडेट तो ये होगा, I think थोड़ा सा कुछ काफ़ी लोगों को रिलीफ मिला होगा। वैसे तो आप लोगों का फेज़ टू का ऑनलाइन बैच चल रहा है currently application Parmar academy app पे, बट अभी मैं आपको एडवाइस करूँगा कि जहाँ से आप कर रहे थे, जैसे कर रहे थे वैसे करते रहिए। अगर आप लोगों को कुछ चाहिए होगा, अगर यहाँ पे कोई एस्पिरेंट हैं जिनको कि सर हमें करना है, तो आप कमेंट बता दीजिएगा। मैं प्लान कर सकता हूँ कि फिर से थोड़ा टाइम के लिए, जितना टाइम बचा उसमें स्क्रैच से स्टार्ट कर दूँ, वो बात की बात है। लेकिन अभी जहाँ से भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं पूरा उसको फिर से जो भी आपने अभी प्रिपेयर किया उसको बार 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 एक तरह से जिस तरह पेपर वन मतलब रिटन टेस्ट के लिए रिवाइज़ करते हैं उसी तरह उस पर बार बार काम कीजिए, because GD में काफ़ी लोग आउट होते हैं। फिजिकल को लेके एक वीडियो डाला जा चुका है, उसमें सारी चीज़ें, वैसे जो आप लोगों का ग्रुप है वहाँ पे आपको चीज़ें बताई जाती हैं जो आपका ऑनलाइन इसका पूरा बैच चल रहा है फेज़ टू का। और काफ़ी मतलब एस्पिरेंट आए थे एकदम बिल्कुल ज़ीरो लेवल पे और अभी उनका लेवल कुछ और है, चाहे वो जीडी हो चाहे फिजिकल हो, ठीक है। अभी आते हैं नोटिफिकेशन पे। तो नोटिफिकेशन ये अब आप देख सकते हैं, और अब आप ये मान के चलिए, क्योंकि आपने ऑब्जर्व किया होगा कि मैंने तकरीबन चार से पाँच दिन पहले एक अपडेट डाला था आपके Telegram ग्रुप में, जहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि अब 50 परसेंट की बात चल रही है कि आपके जो अग्निपथ स्कीम के तहत 50 परसेंट, अभी 25 परसेंट को परमानेंट किया जाएगा, अब 50 परसेंट की बात चल रही है because वो जो ये प्लान कर रहे थे, जिस प्लान से अग्निपथ स्कीम को लाए थे कि भाई इस इस तरह से होगी, वो अब थोड़ा सा कहीं ना कहीं डिमिनिश होती दिख रही है इन लोगों की, उतना ये सस्टेन कर नहीं पाएंगे, जितनी फोर्स चाहिए उतनी सस्टेन कर नहीं पाएगी, इसलिए अब फिफ्टी परसेंट बहुत जल्द आपको ये न्यूज़ भी देखने देखने को मिलेगी। जिस तरह से आपको ये अपडेट्स देखने को मिल रहे हैं उसी तरह फिफ्टी परसेंट वाला अपडेट भी आपको जल्द देखने को मिलेगा, जिसके रिगार्डिंग मैंने आपको पाँच छः दिन पहले ही Telegram पर सूचित कर दिया था। खैर अभी आते हैं इस नोटिफिकेशन पर और किस तरह से आपको प्रिपरेशन करनी है, कैसे सारी चीज़ें बैच के रिगार्डिंग सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। वैसे तो बैच रन कर रहा है आपका Parmar Academy App पे, लेकिन पहले जान लेते हैं नोटिफिकेशन में क्या इंपॉर्टेंट डेट्स लिखी हुई हैं। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अगर बात करें 27 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन चलेंगे, नहीं 27 जुलाई से चालू हो जाएंगे। और ऑनलाइन एग्जाम डेट की अगर बात करें 13 अक्टूबर 2023 ऑनवर्ड, यानी कि 13 अक्टूबर से आपका एग्ज़ाम होगा। आज हो रही है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ 13 जुलाई से 13 अक्टूबर, यानी कि अगर हम देखें तो तीन महीने का आपके पास टाइम है, थ्री मंथ्स का आपके पास टाइम है। अब इस थ्री मंथ्स को यूटिलाइज़ कैसे करना है उस पर भी डिस्कशन करेंगे। ये अग्निवीर वायु इंटेक 124 के लिए नोटिफिकेशन यहाँ पर निकला हुआ है। यहाँ पे मैं आपको जो बेसिक चीज़ें वो बता देता हूँ, बाकी नोटिफिकेशन आपको Telegram चैनल PARMAR DEFENCE जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो अगर बात करें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की 27 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो डेट ऑफ बर्थ जो ब्लॉक यहाँ पे है वो 27 जून से लेके 27 जून 2003 से लेके 27 दिसंबर 2006 के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो जो साइंस सब्जेक्ट है एक्स ग्रुप के लिए वो यहाँ पे देख सकते हैं twelfth pass with fifty percent aggregate होने चाहिए सारे सब्जेक्ट मिला के, और 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए इंग्लिश में। उसी तरह अगर बात करें अदर देन साइंस सब्जेक्ट यानी वाई ग्रुप की तो ट्वेल्थ में वही एग्रीगेट आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और फिफ्टी परसेंट होना चाहिए आपका इंग्लिश में, जिसको हम शॉर्ट में वाई ग्रुप के नाम से भी जानते हैं। बाकी हाइट के क्राइटेरिया आप जानते हैं, मेल कैंडिडेट के लिए one fifty two point five centimetre और फीमेल के लिए 152 सेंटीमीटर। बाकी यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड्स दिए हुए हैं, विजुअल स्टैंडर्ड्स दिए हुए हैं कि क्या आपकी आई वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, जनरल हेल्थ क्या होनी चाहिए। बाकी उसके बाद यहाँ पे फेज़ वन जो कि आपका रिटर्न होता है, जो कि सबसे मेन इंपॉर्टेंट स्टेज होता है, तभी आप फेज़ टू में अपेयर कर पाएंगे जीडी के लिए, ठीक है। उसके रिगार्डिंग यहाँ पे चीज़ें दी हुई हैं कि साइंस सब्जेक्ट जो कि आपका एक्स ग्रुप होता है उसमें क्या क्या आएगा, सिक्सटी मिनट्स का टाइम मिलेगा, फिजिक्स मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश रहेगा। अदर देन साइंस सब्जेक्ट यानी वाई ग्रुप में आपको फोर्टी फाइव मिनट का टाइम मिलेगा और इसमें आपका इंग्लिश और रागा रहेगा, ठीक है। और अगर आप साइंस यानी एक्स प्लस वाई दो, दोनों को भरना चाहते हैं तो वही भर सकते हैं, science plus other than science का। और यहाँ पे मार्किंग पैटर्न दिया हुआ है, एक नंबर आपको मिलेगा सही के लिए, ज़ीरो बिल्कुल अगर आप अटैम्प्ट नहीं करते हैं, और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। और बस वही है कि अभी मैं आपको प्रिपरेशन के रिगार्डिंग भी आऊँगा, because अभी मुझे मेरी कुछ स्टूडेंट से बात हो रही थी, काफ़ी सारे स्टूडेंट से अभी बात हुई थी जो ट्रेनिंग पे गए हैं, काफ़ी सारे एस्पिरेंट, और काफ़ी सारे एस्पिरेंट आपको देखने को मिलेगा। पिछली बार आपको ऑल इंडिया रैंक टू यहाँ से देखने को मिला था, टू फोर सिक्स ये सब, और इस बार मोस्ट प्रोबेबली आपको all India rank one Y group में, एक्स ग्रुप का तो मैं नहीं कंफर्म कर सकता हूँ, लेकिन वाई ग्रुप में यहीं PARMAR DEFENCE से ही आपको देखने को मिलेगा। ऑल इंडिया मैं बोल रहा हूँ, ऑल इंडिया रैंक वन यहीं से आपको देखने को मिलेगा। मैंने मार्क्स भी शेयर किए थे स्टूडेंट के, और वो विजय पथ टू पॉइंट बैच का स्टूडेंट था। अभी मैं बैच के रिगार्डिंग में भी आता हूँ, लेकिन पहले ये चीज़ें देख लेते हैं और किस तरह से बैच रन कर रहा था अभी तक, फिर अभी कैसे रन करेगा, क्योंकि काफ़ी सारे यहाँ पे बैच वाले स्टूडेंट्स भी होंगे, मुझे पता है, तो वो भी यहाँ पे अभी मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो कैंडिडेट को ईच पेपर में इंडिविजुअली पास होना पड़ता है, यानी कि आपकी इंग्लिश की कट ऑफ अलग जाती है, फिजिक्स की अलग, मैथ्स की अलग, रागा की अलग अलग कट ऑफ इंडिविजुअली जाती है, उसको आपको पार करना होता है। और साथ ही साथ आपकी कलेक्टिव कट ऑफ भी कट ऑफ भी जाती है, नॉर्मलाइजेशन होता है, सारी चीज़ें होती हैं, आपको पता है। फेज़ टू होता है, फेज़ टू में आपका सबसे पहले पीएफटी फिजिकल फिटनेस टेस्ट होता है। उसमें क्या क्या होता है यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है फिजिकल फिटनेस टेस्ट में। 1600 मीटर की दौड़ होती है मेल के लिए सात मिनट में और फीमेल के लिए आठ मिनट में कंप्लीट करनी होती है। मेल के लिए दस पुशअप, दस सिटअप, दस बीस स्क्वाट होते हैं। रिसेंट में अभी चैनल पे पोस्ट किया गया था फिजिकल के रिगार्डिंग कंटेंट वीडियो पोस्ट किया गया था, तो उसको आप देख सकते हैं। बहुत ही कायदे से उसमें एक्सप्लेन किया गया कि किस तरह से आपको फिजिकल करना होता है, ठीक है। कुलदीप सर ने आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हैं, जो खुद अभी आ, कुछ टाइम पहले ट्रेनिंग में गए हैं एयरफोर्स की, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट की अगर बात करें तो ये दस सिटअप दस स्क्वाट्स है, यहाँ पे पुशअप्स नहीं होते फीमेल कैंडिडेट के लिए। फिर होता है आपका एटी वन, एटी टू, जिसको अभी ख़त्म किया जा चुका है। अभी ये जो नोटिफिकेशन आया है वो अभी मैंने आपको शुरुआत में बताया था, वो एटी वन जो अडेप्टेबिलिटी टेस्ट वन है उसको ख़त्म होने के रिगार्डिंग ही था, और अडेप्टेबिलिटी टेस्ट टू क्योंकि जो नोटिफिकेशन निकला है वो पहले निकल चुका है, कल निकला था, और ये जो भी नोट मैंने अपडेट आपको दिखाया था शुरुआत में, वो अभी कुछ घंटे पहले निकला है, ठीक है। और 82 में आपका होता है मेनली ग्रुप डिस्कशन। इसके रिगार्डिंग में तैयारी ज़ोरों शोरों से बच्चे जो परमार अकेडमी वाले हैं वो उनका अलग से Telegram ग्रुप बना हुआ है, वो कर रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। खैर वो बात की बात है, पहले आपको फेज़ वन निकालना है, तब देन वो बात बात की बात है कि फेज़ टू की, ठीक है। फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है लास्ट में, जिसको हम फेज़ थ्री बोलते हैं, और अगर आप ये सारी चीज़ें क्लियर कर लेते हैं फिर आपकी फाइनल एक एनरोलमेंट लिस्ट आती है, और उसमें भी अगर आप आ जाते हैं तो फाइनली आप ज्वाइनिंग के लिए तैयार हैं, आप ज्वाइनिंग में जा सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है वो चीज़ें लिखी हुई हैं, अगर आप लोग बोलेंगे तो पूरा प्रोसीजर यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा। जैसे ही सत्ताईस जुलाई को उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन चालू होगा। बस मैं आपको थोड़ा सा अब बताना चाहता हूँ कि किस तरह से आपको इसके लिए प्रिपेयर करना है। अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपके पास तीन महीने हैं। तीन महीने का अगर टाइम देखा जाए तो ना तो कम है ना तो ज़्यादा, अप्रोप्रिएट टाइम है अगर कोई स्क्रैच से भी स्टार्ट करना चाहता है तो। विजयपथ टू पॉइंट ने क्या धमाल मचाया वो सभी ने देखा है, उसके प्रूफ आप देख सकते हैं Telegram पे जाके। बाकी वो तो रिजल्ट जब फाइनल आएगा तब आपको पता चलेगा। ऑल इंडिया रैंक वन जो मैंने बोला था, और ऑल इंडिया रैंक वन से लेकर नाइन तक सबको आईफोन मिलेंगे, जो भी यहाँ पे वन से लेके टेन के बीच में होगा, वो मैंने पहले ही अनाउंसमेंट कर रखा था। और फिर से विजयपथ थ्री पॉइंट ओ में भी वही सेम चीज़ है। अब यहाँ पे हमको ये बताना चाहता हूँ सभी विजयपथ टू पॉइंट ओ बैच के स्टूडेंट, थ्री पॉइंट ओ बैच के स्टूडेंट्स को कि अभी तक आपका आराम आराम से क्लासेस चल रही थी, because अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आता, और मैंने ही बोल रखा था कि भाई, या फिर मैंने एक तरह से एडवाइस कर रखा है कि सारी चीज़ें क्लास धीमे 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 तरह से बढ़नी चाहिए, क्योंकि अभी तक वो नहीं आई है। अब यहाँ से थोड़ा सा स्पीड बढ़ेगी, क्योंकि जब आप शुरुआत में चीज़ें करते हो तो because कुछ स्टूडेंट के लेवल अप होता है, कुछ विजयपथ टू पॉइंट बैच वाले भी स्टूडेंट हैं, कुछ नए स्टूडेंट हैं, तो सबको लेके चलना पड़ता है। अब एक ऐसी स्टेज में है कि सभी लोग इक्वल स्टेज में हैं। अब यहाँ से आपकी स्पीड बनेगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और टारगेट हमने बना रखा है जो हर बार की तरह होता है कि एटलीस्ट एग्जाम से 20 दिन पहले तक आपका सब्जेक्ट खत्म, सब खत्म हो जाना चाहिए, रिवीजन हो जाना चाहिए, सब कुछ। फिर यूट्यूब पे चीज़ें स्टार्ट होंगी, यानी यूट्यूब पे रिवीजन स्टार्ट होगा। वो विजयपथ वन के केस में भी हुआ था जब अग्निपथ का पहला एग्जाम हुआ था, फिर टू पॉइंट ओ वाले में भी, और इस बार भी वैसी सारी चीज़ें रहने वाली हैं। बीस दिन से पहले पहले तक चीज़ें फिनिश हो जाएंगी, रिवाइज हो जाएंगी, सब कुछ हो जाएगा। फिर बीस दिन हम लोग यूट्यूब पर रिविजन करेंगे। अब विजयपथ थ्री पॉइंट ओ में जो स्टूडेंट्स एनरोल करना चाहते हैं वो गूगल प्ले स्टोर पे जाके पहले Parmar Academy App को डाउनलोड करें या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ वहाँ से डाउनलोड कर लें। और अगर आप, आप आईफोन यूज़र हैं, वेबसाइट पे यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का भी W W W dot Parmar academy dot in. बहुत सारे स्टूडेंट PARMAR DEFENCE करके सर्च करते हैं, डिफेंस नहीं, परमार अकेडमी डॉट इन करके सर्च करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप वेबसाइट में भी एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप आएंगे कोर्सेज़ वाले सेक्शन पे, ये आपको कोर्सेज दिख जाएगा और यहाँ पे आपको दिखेगा Vijaypath three point O view course में अभी तो दिख रहा है क्योंकि ये अनलॉक्ड है, बाकी यहाँ पे बाई now का ऑप्शन दिखेगा, तो वहाँ पे आप एक कोड का यूज़ करिएगा जो भी स्टूडेंट इस बैच में एनरोल करना चाहते हैं और अपने सिलेक्शन को इंश्योर करना चाहते हैं, because Y group के लिए इससे बेटर बैच नहीं हो सकता आपके लिए विजयपथ से, ठीक है। तो विजय थ्री कोड का यूज़ करना है, if I am not wrong, Vijay three code का यूज़ करना है आपको, जो भी स्टूडेंट यहाँ पे एनरोल करना चाहते हैं बैच में, और विद डिस्काउंट अगर आप एनरोल करना चाहते हैं। अगर कोई एक ऐसा स्टूडेंट है जिसने विजयपथ टू पॉइंट में एनरोल कर रखा था पहले से और वो एनरोल करना चाहता है तो उसके लिए विजय, विजय टू है, ठीक है, विजय टू कोड है, और बाकियों के लिए विजय थ्री कोड है, ठीक है। ये कोड कुछ दिन के लिए अभी वैलिड रहेगा, तब तक आप एनरोल करके अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं। एक Telegram ग्रुप यहाँ पे रहेगा, ठीक है, Telegram ग्रुप को, प्राइवेट Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें आर्टिकल्स पब्लिश होना, सारी चीज़ें स्टार्ट हो चुक हो जाएंगी और वहाँ पे आपके डाउट रिजॉल्वर भी लगे हुए हैं और डाउट रेजोल्यूशन भी आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो प्राइवेट Telegram ग्रुप को भी वहाँ पे ज्वाइन करना मत भूलिएगा। वहाँ पे मैं भी जल्द ही एक लाइव सेशन भी लेने वाला हूँ जहाँ पे हम लोग आगे की स्ट्रैटेजी पूरी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। तो मिलते हैं आपकी लाइव चैट में, सभी लोग आ जाएंगे विजयपथ थ्री पॉइंट ओ बैच के अंदर। और मैंने आपको कोड बता दिया, अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं उसके रिगार्डिंग। Thank you.